Hello friends, welcome to target in goal. Friends, ये विविध वाला चैप्टर है जो कि आखिरी चैप्टर है। इसके पहले हमने 10 चैप्टर पढ़ लिए हैं इसके पर्यावरण पारिस्थितिकी के, और ये पॉइंटर है फ्रेंड्स, और यदि आपने उनको नहीं देखा है तो वो भी देख लें, ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, रिवीजन के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। और यदि किसी भी समय आप इसको पढ़ते हैं तो आपको ये अंदाज़ लगता है कि pcs के लिए हो, ro aro के लिए हो, या कोई भी एग्ज़ाम हो, स्टेट का एग्ज़ाम हो, किसी भी स्टेट का, तो ये आपको बहुत ही अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराता है। पर्यावरण जो दिवस है देखिए उसकी थीम यहाँ पर पूछी गई है, तो 2021 की थीम क्या थी? इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। इसके बाद 20 की, अगर हम 2020 की थीम की बात करें तो ये थी जैव विविधता। और 2023 में विश्व पर्यावरण दिवस की जो थीम थी वो थी प्लास्टिक प्रदूषण के समाधान, तो ये 2023 की यहाँ पर थीम थी। मुख्यमंत्री वृक्षारोपण योजना का प्रारंभ किया गया था, ये 1 जून 2021 को प्रारंभ किया गया था। और डब्ल्यू एच ओ की स्थापना देखिए कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ 1948 में बना था 7 अप्रैल को। भारत सरकार के विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय यानी कि डी एम आई द्वारा जारी एक गुणवत्ता प्रमाणन चिन्ह है। तो एक एग मार्क होता है, देखिए एग मार्क जो होता है ये एक गुणवत्ता प्रमाणन के लिए एक चिन्ह होता है जिसको भारत सरकार क्या करती है, जारी करता है। इसी के साथ हमने देखा था, एक मार्क देखा था इको मार्क। तो इको मार्क क्या होता है, जो इको फ्रेंडली वस्तुएं बनाई जाती हैं तो उसको इको मार्क दिया जाता है, ये बताने के लिए कि ये जो प्रोडक्ट है ये इको फ्रेंडली है, जिसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से जाना जाता है। तो दक्षिण गंगोत्री के नाम से किसको जाना जाता है? भारत का प्रथम अंटार्कटिक शोध केंद्र। तो अंटार्कटिका जो है यानी कि जो दक्षिणी ध्रुव है पृथ्वी का, वहाँ पर भारत ने एक दक्षिण गंगोत्री नाम से एक शोध केंद्र बनाया है और ये पहला शोध केंद्र था जिसका नाम क्या था? दक्षिण गंगोत्री। इसके साथ देखिए इसकी जो स्थापना है ये उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में की गई थी। और अगर हम दूसरे की बात करें तो दूसरा जो है फ्रेंड्स वो है मैत्री। तो मैत्री की जो स्थापना की गई थी 1988 और 89 में की गई थी। इसकी भी स्थापना वही दक्षिणी ध्रुव में यानी अंटार्कटिका में की गई थी शोध के लिए। इसके साथ साथ में एक तीसरा स्थापित किया गया था फ्रेंड्स 2012 में। तो देखिए तीन शोध केंद्र हैं, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और इसके बाद में एक है भारती। तो भारती जो है ये नया वाला है और ये 2012 में स्थापित किया गया है, जो कि तीसरा शोध केंद्र होगा अंटार्कटिका में। और ये भारती नाम से भारत ने क्या किया था, इसको इंट्रोड्यूस किया था, मतलब वहाँ पर इसकी स्थापना की थी। और भारती की स्थापना वही द्वारा देखिए पूछा गया है कि 2012 में की गई है।
यह इक्कीसवीं सदी के विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना है। तो ये क्या है? एजेंडा 21। एजेंडा 21 जो है एक कार्य योजना है जिसमें से ऐसी ऐसी चीज़ों को रखा गया है कि जो किसी भी देश को करनी चाहिए जिससे कि पर्यावरण प्रदूषण सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो सके, इसके लिए एजेंडा 21 बनाया गया था। वह कार्य योजना जो वर्ष उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में संपन्न पर्यावरण एवं विकास पर संयुक्त सम्मेलन यानी UNCED के दौरान सृजित किया गया था। तो ये एजेंडा 21 है। देखिए उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरियो में, और उसी रियो डी रियो डी जेनेरियो में ये एजेंडा 21 लाया गया था। एजेंडा 21 इसका मतलब ये था कि जो विकास है वो हमारा सस्टेन हो सके, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो सके, इसके लिए एजेंडा 21 लाया गया था और ये उन्नीस सौ बानवे में लाया गया था और ब्राज़ील में एक सम्मेलन हुआ था रियो डी जेनेरो में, उस समय लाया गया था। यहाँ पर देखिए एक तरफ सूची एक है और दूसरी तरफ दूसरी सूची है और हमें मिलान करना है। तो देखिए त्वचा कैंसर, तो परावैगनी विकिरण से या परावैगनी प्रकाश से त्वचा में कैंसर होता है और हमने कई बार पढ़ा है इसी सीरीज़ में कि पर्यावरण पर ये जो पर्यावरण में जो आती हैं परावैगनी किरणें जो कि सूर्य से निकलती हैं, तो हमारी जो ओजोन परत है वो इनको क्या करती है, अपने में सोख लेती है और पृथ्वी पर नहीं आने देती है, जिससे कि त्वचा कैंसर से व्यक्ति बच जाता है। ध्वनि प्रदूषण को किसमें नापते हैं, डेसिबल में। डेसिबल में नापते हैं कि इसकी जो तीव्रता है वो कितनी है। वैश्विक तापन, वैश्विक तापन का कारण है कार्बन डाइऑक्साइड और भी जो गैसें हैं जो कि वायुमंडल के टेम्परेचर को बढ़ाती हैं वो सारी कारक हैं किसके, वैश्विक तापन के। ओजोन छिद्र, ओजोन छिद्र देखिए ओजोन आया ना, तो ओजोन छिद्र किसके कारण होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी जो गैसें होती हैं उनके कारण ओजोन में छिद्र हो जाता है और अगर ओजोन में छिद्र होता है तो फिर क्या होता है कि पराबैंगनी जो किरणें हैं वो धरती पर आती हैं और इससे मनुष्य को त्वचा कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है। उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क स्थापित किया गया है, कहाँ पे, लखनऊ में स्थापित किया गया है। राष्ट्रीय पोषण संस्थान स्थित है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ पे है, हैदराबाद में स्थित है। भारतीय वन्य जीव संस्थान, वन्य जीव संस्थान ये कहाँ पे फ्रेंड्स, ये है देहरादून में स्थित है। और राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान ये कहाँ पे है, जयपुर में स्थित है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी स्थित है पुणे में। कौन सी, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी ये कहाँ पे है फ्रेंड्स, ये है पुणे में। वर्ष 2023 तक भारत के कितने स्थलों को यूनेस्को में शामिल किया गया? तो देखिए इसके 2023 की बात करें तो ये कितना 40 स्थित किए गए हैं, लेकिन अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब 42 हो चुके हैं फ्रेंड्स। 42 जो हैं उनको स्थापित किया।
तो अभी जो दो नए बनाए गए हैं फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए बयालीस पूरे के पूरे हैं अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो एक है शांति निकेतन, शांति निकेतन जो कि पश्चिम बंगाल का है, और इसके साथ साथ में होयसल के मंदिर हैं। तो होयसल के मंदिर कहाँ के हैं? कर्नाटक के हैं। तो होयसल के मंदिर कर्नाटक के और शांति निकेतन जो कि कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। तो इन दोनों को दो नए जो हैं ये यूनेस्को में इनको विश्व धरोहर के रूप में शामिल किया गया है। तो वर्तमान 2024 में अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ फ्रेंड्स, तब कितने हैं हमारे पास? बयालीस हैं। बयालीस विश्व धरोहर स्थल भारत में स्थित है। यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल में विश्व विरासत सम्मिलित है एक इमारत जिसका नाम है देखिए बोधि मंदिर है या महा महाबोधि जो मंदिर है, ये भी क्या है? यूनेस्को की एक विश्व धरोहर स्थल है। और महाबोधि जो मंदिर है ये कहाँ पे है? बिहार में है। सुनामी की उत्पत्ति जिसके द्वारा होती है वो है समुद्र के भीतर उत्पन्न होने वाले भूकंप से। देखिए सुनामी क्या है? एक जापानी शब्द है। सुनामी का मतलब सीधे सीधे ये है कि जब जो अपना समुद्र है इसके अंदर जब भूकंप आते हैं, ज्वालामुखी फटता है, तो यहाँ से तेजी से पानी जो है चलता है किनारों की ओर, और ये जो है किनारों की ओर जब जाता है तो ये लहरें बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक उठ जाती हैं, बहुत ज़्यादा ऊंची हो जाती हैं और फिर यही सुनामी का रूप धारण कर लेती हैं। 2004 में भारत में सुनामी आई थी जिससे कि काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। अप्रैल 2023 तक भारत में कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया गया था? देखिए 12 को 2023 तक ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दे दिया गया था। यहाँ पर देखिए हमें सुमेलित करना है। पारिस्थितिकी विज्ञान का जो केंद्र है तो पारिस्थितिकी विज्ञानों का केंद्र कहाँ पे है? बंगलुरु में है। भारतीय वन्य प्राणी संस्थान कहाँ पे है? देहरादून में है। और भारतीय वन प्रबंधन संस्थान ये भी कहाँ पे है फ्रेंड्स? ये है भोपाल में है। तो इस प्रकार से पारिस्थितिकी विज्ञानों का केंद्र बंगलुरु, भारतीय वन प्राणी संस्थान देहरादून और भारतीय वन प्रबंधन वन प्रबंधन का संस्थान कहाँ पे है? ये है फ्रेंड्स भोपाल में। प्रत्येक वर्ष दिए जाने वाले इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार का आधार क्या होता है? तो ये होता है पर्यावरण के क्षेत्र में सार्थक योगदान। तो पर्यावरण के क्षेत्र में यदि सार्थक योगदान किया गया है तभी इंदिरा गांधी पुरस्कार मिलता है। यहाँ पर देखिए हमें मिलान करना है तो एपीको आंदोलन, तो एपीको आंदोलन किससे संबंधित है? ये पी हेगड़े द्वारा। ये सारे देखिए जो सम्मेलन यहाँ पर दिए हैं ये सब पर्यावरण संरक्षण के लिए किए गए आंदोलन है। तो एपिको आंदोलन जो कि दक्षिण भारत में हुआ था ये था पी हेगड़े के नेतृत्व में। और चिपको आंदोलन ये देखिए सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में किया गया था ये चिपको आंदोलन जो कि उत्तराखंड क्षेत्र में था। इसके बाद देखिए नर्मदा बचाओ आंदोलन, तो ये मेघा पाटकर जो हैं इनके द्वारा चलाया गया था। मेघा पाटकर ने नर्मदा बचाओ आंदोलन इसलिए चलाया था क्योंकि नर्मदा में जो बांध बनाए जा रहे थे बहुत ज़्यादा ऊंचे ऊंचे, तो उससे उसकी प्राकृतिक छटा नष्ट हो रही थी। इसके साथ साथ में जो वहाँ के जंगल थे वो डूबे जा रहे थे। इसके लिए नर्मदा बचाओ आंदोलन मेघा पाटकर द्वारा चलाया गया था। शांत शांत घाटी आंदोलन चलाया गया था डॉक्टर सलीम अली द्वारा शांत घाटी आंदोलन चलाया गया था। और शांत घाटी या साइलेंट वैली कहाँ पे है? केरल में स्थित है फ्रेंड्स। नॉर्मन बोरलाग को 1970 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, तो कि किसके क्षेत्र में? शांति के क्षेत्र में दिया गया था। देखिए नॉर्मन बोरलाग वही व्यक्ति हैं जिन्होंने कृषि में उत्पादकता के लिए बहुत ज़्यादा काम किया था और इससे क्या हुआ कि प्रोडक्शन काफ़ी तेज़ी से बढ़ा, तो लोगों की जो पोषण की समस्या है वो काफ़ी हद तक दूर हो सकी है। भारत में रैली फॉर वैली प्रोग्राम का आयोजन निम्न में से किस एक समस्या को उजागर करने के लिए किया गया था? वह है विस्थापितों के पुनर्वास की समस्या। इसके लिए रैली फॉर वैली प्रोग्राम आयोजन किया गया था। भारत में मिट्टी बचाओ आंदोलन प्रारंभ हुआ था होशंगाबाद मध्य प्रदेश से ये शुरू हुआ था। वर्ष 2023 में विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया, तो ये देखिए अक्टूबर माह का प्रथम सोमवार, अक्टूबर माह के प्रथम सोमवार में इसको मनाया गया था। विश्व तंबाकू निषेध दिवस यानी कि तंबाकू नहीं खाई जाए, इसके लिए 31 मई को इसका दिवस मनाया जाता है। विश्व तंबाकू दिवस 2023 की जो थी थीम थी ये थी we need food not tobacco, मतलब कि हमें भोजन चाहिए तंबाकू नहीं। ये इसकी क्या थी? थीम थी। दिसंबर 2022 में न्यूजीलैंड में अगली पीढ़ी के लिए धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला कानून पारित किया। न्यूजीलैंड का लक्ष्य डॉट डॉट तक धूम्रपान मुक्त होना है, मतलब कि जो न्यूजीलैंड है इसने अगली पीढ़ी के लिए धूम्रपान निषेध के लिए एक कानून बनाया, प्रतिबंधित किया धूम्रपान को, तो ये कब तक? 2025 तक ये कह रहा है कि हम धूम्रपान मुक्त हो जाएंगे। 19 नवंबर जिस जिस दिवस के रूप में मनाया जाता है वो विश्व शौचालय दिवस, विश्व शौचालय दिवस के रूप में मनाया जाता है किसको? 19 नवंबर को। यहाँ पर देखिए महत्वपूर्ण दिवस है और उनका यहाँ पर दिनांक दिया है। तो देखिए जैसे विश्व पर्यावरण दिवस है तो ये मनाया जाता है 5 जून को। विश्व वानिकी दिवस, विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को। विश्व पर्यावास दिवस ये मनाया जाता है अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में, यानी अक्टूबर के प्रत्येक, जब भी अक्टूबर है कोई भी महीना तो अक्टूबर के प्रथम सोमवार को मनाया जाएगा विश्व पर्यावास दिवस, तो ये हर साल मनाया जाएगा। विश्व ओजोन दिवस ये 16 सितंबर को मनाया जाता है, विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को। यहाँ पर देखिए फिर से हमें मिलान करना है, तो राष्ट्रीय संवर्धित ऊर्जा संवर ऊर्जा क्षमता मिशन, तो ये 2009 को मनाया गया। और राष्ट्रीय जल मिशन ये 2011 को, और राष्ट्रीय हिमालय पारिस्थितिकी की संपोषण जो है ये 2014, और राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन ये चलाया गया 2010 में। जैव विविधता दिवस देखिए कब मनाया जाता है, तो ये 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 2023 का जो थीम था फ्रेंड्स वो था समझौते से कार्रवाई तक जैव विविधता का पुनर्निर्माण। तो ये थी थीम 2023 की। भारत में प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत मिशन आधिकारिक रूप से प्रारंभ किया था। गांधी जयंती के अवसर पर स्वच्छ भारत मिशन को शुरुआत किया गया था, क्योंकि गांधी जी स्वच्छता के बहुत बड़े पक्षधर भी थे। डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय पार्क की स्थापना ये कहाँ पे की गई है फ्रेंड्स? मध्य प्रदेश में की गई है, मध्य प्रदेश के धार जिले में हो रही है। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी अवस्थित है, यह है कहाँ पे? जोधपुर में। और central arid zone research institute यानी वही जो हम शुष्क वाला देख रहे हैं, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र, ये कहाँ पर है? जोधपुर में स्थित है। Indian Institute of Ecology and environmental environment अवस्थित है, ये कहाँ पे है? नई दिल्ली में। एग मार्क एक्ट भारत में लागू हुआ है 1937 से। एग मार्क एक्ट अभी हमने ये एग मार्क जो है इसका एक्ट जो बना वो 1937 में बना था। विज्ञान का वह क्षेत्र जिस एक में बोरलाग पुरस्कार दिया जाता है, तो यह है कृषि क्षेत्र में। कृषि क्षेत्र में बोरलाग पुरस्कार दिया जाता है। और ये नॉर्मन बोरलाग जो हम देख रहे हैं कि कृषि में जिन्होंने बहुत बड़ा काम किया उन्हों नाम पर ये दिया जाता है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है फ्रेंड्स? डॉल्फिन है। तो गंगा में जो पाई पाई जाती है मोस्टली ये डॉल्फिन, तो ये भारत का क्या है? जलीय प्राणी है, राष्ट्रीय जलीय प्राणी है। मौसम विज्ञान संबंधी प्रेषण के लिए जिसको गुब्बारों में भरने के लिए उपयोग किया जाता है वो है हीलियम। देखिए हाइड्रोजन गैस सबसे ज़्यादा हल्की होती है, लेकिन हाइड्रोजन को नहीं भरते हैं, हीलियम को भरते हैं। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो विस्फोटक होती है। हाइड्रोजन गैस में विस्फोट तेज़ी से हो सकता है, लेकिन जो हीलियम गैस है ये विस्फोटक उसकी अपेक्षा नहीं होती है, इसलिए गुब्बारों में हीलियम भरा जाता है, ना कि हाइड्रोजन। और हीलियम भी क्या होती है कि नॉर्मल वायु के मिश्रण से हल्की होती है, तभी ये हीलियम के गुब्बारे ऊपर की ओर उठते हैं, क्योंकि एक तो जब वायु गर्म होती है तब भी ऊपर की ओर उठती है, और जो वायु हल्की होगी वो भी ऊपर की ओर उठती है। मानवीय जनसंख्या के श्रेष्ठतर जीवन यापन के लिए जो कदम सर्वाधिक महत्वपूर्ण है वो है वनारोपण। तो वनों को लगाना मानव के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर वन नहीं होंगे तो ऑक्सीजन नहीं होगी, ऑक्सीजन नहीं होगा तो मनुष्य का जीवन नहीं होगा। अगर किसी क्षेत्र का लैंडसेट आंकड़ा आज मिलता है तो उसके पश्चिम में स्थित क्षेत्र का आंकड़ा कब उपलब्ध होगा? तो उसी समय यानी स्थानीय समय के अनुसार कुछ दिनों बाद। तो ये चूंकि पृथ्वी का रोटेशन होता है इसलिए आंकड़ा हमें कुछ दिनों बाद प्राप्त होता है। वह हरिकेन जिसने सन 2012 में यूएसए के उत्तर पूर्व एवं पूर्वी तटीय प्रांतों को दुष्प्रभावित किया, तो वो कौन था? सैंडी। तो सैंडी ये हरिकेन है। हरिकेन देखिए ये अब जो यूएसए वाला क्षेत्र है वहाँ पर हरिकेन नामक चक्रवात आते हैं। जैसे अपने यहाँ पर है तो हम यहाँ कह देते हैं कि जो भी चक्रवात आ रहे हैं, तूफान आ रहे हैं, तो ये अलग हो गए, चक्रवात हो गए। लेकिन यही जब वहाँ आते हैं यूएसए तरफ तो उनको हरिकेन नाम से जाना जाता है। तो ये सैंडी नामक आया था, ये 2012 में यूएसए में आया था। अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को। 22 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस 2023 की जो थीम है वो है invest in our planet. Invest in our planet इसकी थीम 2023 की रही है। यह नए शस्त्रों के प्रादुर्भाव को रोकने के लिए रासायनिक उद्योग का अनुवीक्षण करता है। यह राज्यों या पार्टियों को रासायनिक युद्ध के खतरे के विरुद्ध सहायता एवं संरक्षण प्रदान करता है। तो यह रासायनिक आयुध निषेध संगठन, रासायनिक आयुध निषेध संगठन जो है वो रासायनिक हथियार जो है उनको कंट्रोल करने के लिए काम करता है। इस समय एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं जो विश्व को रासायनिक हथियारों से मुक्त करने हेतु प्रतिबद्ध हैं। तो ये किसके हैं? ये ओ पी सी डब्ल्यू यानी अभी जो हमने देखा कि रासायनिक आयुध निषेध संगठन, इसमें कितने सदस्य हैं? एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। विश्व की अंठानवे प्रतिशत जनसंख्या भूभाग व रासायनिक कारखानों का प्रतिनिधित्व करते हैं। कौन? ये वाले देश हैं। ये जो देखिए एक सौ तिरानवे देश है ना, तो ये इसमें से पूरे रासायनिक जो भी कारखाने हैं तो कितने आ जाते हैं? अंठानवे परसेंट आ जाते हैं और एक सौ तिरानवे देश हैं। हरित भारत मिशन के उद्देश्य को सर्वोत्तम रूप से वर्णित करता है। कौन वर्णित करता है? वन आच्छादन की पुनर्प्राप्ति और संवर्धन करना तथा अनुकूलन एवं न्यूडेशन के संयुक्त उपायों से जलवायु परिवर्तन का प्रत्युत्तर देना। तो ये क्या है? हरित भारत मिशन। प्रतिष्ठित टायलर पुरस्कार जिस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है वो है पर्यावरण का क्षेत्र, यानी पर्यावरण सुरक्षा के क्षेत्र में टायलर पुरस्कार दिया जाता है। राष्ट्रीय ये राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार जो दिया जाता है फ्रेंड्स वो है स्वच्छ प्रौद्योगिकी के लिए और स्वच्छ प्रौद्योगिकी विकास के लिए दिया जाता है। ग्लोबल 500 पुरस्कार फ्रेंड्स ये भी देखिए पर्यावरण से संबंधित पुरस्कार है और इसको फ्रेंड्स यूनेप देता है, यू जो कि केन्या नैरोबी में जिसका स्थान स्थित है वो ग्लोबल 500 पुरस्कार ये देता है। संयुक्त राष्ट्र के सर्वोत्तम पर्यावरण सम्मान चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार ये 2022 का विजेता, देखिए चैंपियन ऑफ द अर्थ भी यूनोप ही यूनेप ही देता है। और इसके देखिए यहाँ पर विजेताओं के बारे में बताया गया है, तो नंबर एक में लेबनान व आरसे आर्सेन सील, पेरू के कॉन्स्टेंटिनो औक्का चुटास तथा कैमरून की सेसिली बिबियाने, ये ये लोग दिए गए हैं। ये 2022 के इनके क्या हैं, विजेता हैं। भारत की अगर जो बात करें तो यहाँ पर देखिए डॉक्टर पूर्णिमा देवी वर्मन को, जो कि उद्यमी दूरदृष्टि श्रेणी की हैं, तो ये इनको दिया गया था कौन सा पुरस्कार, ये विजेता पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ दिया गया था 2022 का। प्राकृतिक आपदा ह्रासीकरण का अंतर्राष्ट्रीय दशक मनाया गया है 1990 से 1999 के बीच में ये दशक मनाया गया है। प्रत्येक मास के अंतिम शनिवार को राष्ट्रीय स्वच्छता दिवस मनाता है। तो कौन, सियरा लियोन लियोन जो है ये क्या करता है कि प्रत्येक मास के अंतिम शनिवार को राष्ट्रीय स्वच्छता दिवस मनाया जाता है, तो उस दिन पूरी सफाई होती है। तो ये कौन सा देश मनाता है, सियरा लियोन। जिसे मेगा डाइवर्स देश के रूप में जाना जाता है वो है ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया ने ग्रीन आर्मी भी बनाई थी फ्रेंड्स। जिसे डायनोसोरस का कब्रिस्तान कहा जाता है वो है मोंटाना। और मोन देखिए डायनोसोरस जो है ये डायनासोर हैं, ये काफ़ी प्राचीन प्राणी है, अब ये मौजूद नहीं है क्योंकि क्लाइमेट बदला तो ये नहीं सरवाइव कर पाए और ये विलुप्त हो गए। इको मार्क योजना उन्नीस सौ इक्यानवे में उपभोक्ताओं को ऐसे उत्पादों को खरीदने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु आरंभ की गई जिनका पर्यावरणीय प्रभाव कम हानिकारक हो। उपभोक्ता उत्पादों में से इस योजना के अंतर्गत अधिसूचित है। तो इसमें देखिए कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, साबुन है, अपमार्जक है, कागज़ एवं प्लास्टिक, सौंदर्य प्रसाधन एवं एरोसोल। तो ये इको मार्क योजना के तहत इनको क्या किया जाता है, कवर किया जाता है और इनको इको मार्क दिया जाता है। भारत में पूर्व संवेष्टित वस्तुओं के संदर्भ में खाद्य सुरक्षा और मानक पैकेजिंग और लेबलिंग नियम 2011 के अनुसार किसी निर्माता को मुख्य लेबल पर जो सूचना अंकित करना अनिवार्य है वह है संघटकों की सूची जिसमें संयोजी शामिल है, पोषक विषयक सूचना, शाकाहारी और मांसाहारी, ये सब इसमें शामिल है।
मानव जनित जीवों का एक उदाहरण है फसली भूमि। फसली देखिए, मानव जनित जीवों, तो जीवों प्राकृतिक भी हो सकते हैं, लेकिन मानव निर्मित जो है वो फसली भूमि जहाँ पर फसल उगाई जाती है, क्योंकि मानव ही इसको उगाता है। जो भारतीय वैज्ञानिक यूनेप द्वारा फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी अभि अभिमत है वो है एम एस स्वामीनाथन। तो एम एस स्वामीनाथन कृषि में इन्होंने बहुत काम किया ही है और इनको यूनेप के द्वारा फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी का दर्जा दिया गया है। यह क्रिया आधारित अनुसंधान शिक्षा एवं लोक जागरूकता के माध्यम से प्रकृति को बचाने का प्रयास करता है। यह आम जनता के लिए प्रकृति खोज यात्राओं और शिविरों का आयोजन एवं संचालन करता है। तो यह है बम्बई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी यानी बी एन एच एस। सदाबहार फल वृक्ष है लोकाट जो है सदाबहार फल वृक्ष का उदाहरण है। मौसम अनुश्रवण युक्ति सोडार स्थापित है कहाँ पे? यह कैगा एवं कलपक्कम में स्थापित है। देश में विंटर लाइन की प्राकृतिक परिघटना जिस नगर में दृश्यमान होती है वो है फ्रेंड्स मसूरी। प्रायद्वीपीय भारत निम्न हिमयुगों में से जिस हिमयुग में हिमानीकृत हुआ वह है प्लास्ट प्लीस्टोसीन युग। तो प्लीस्टोसीन युग में हिमानीकृत हुआ था भारत का क्षेत्र। यदि आप ग्रामीण क्षेत्र से होकर गुजरते हैं तो आपको यह देखने को मिल सकता है कि अनेक प्रकार के पक्षी चरने वाले पशु हैं, भैंसें हैं, जानवर हैं, इनके पीछे पीछे चलते हैं और उनके घास के चलने के चलने से अशांत होने वाले कीटों को पकड़ते हैं। तो इस साधारण देखिए मैना, तो मैना एक चिड़िया है जो कि जब जानवर चरते हैं खेतों में तो घास हिलती है इधर उधर, तो इनसे निकलते हैं कीड़े बाहर की ओर। तो जो मैना होती है वो इन्हीं के पीछे पीछे चलती रहती है जानवरों के, और क्या करती रहती है, इनसे उड़ने निकलने वाले कीड़ों को जो क्या है वो खाती रहती है। तो यदि आप गांव में देखें कि जहाँ जानवर चर रहे हैं खेतों में, तो उनके आसपास बहुत सारी चिड़ियाँ जो हैं जिनका नाम होता है साधारण मैना, मैना है मतलब कुल मिला के वो, तो वो क्या है कि इनके आसपास घूमती रहती हैं। तो इसीलिए घूमती रहती हैं कि कीड़े निकलते हैं जानवर जब चलते हैं तो, और ये क्या करती हैं उनको भोजन के रूप में ग्रहण कर लेती हैं। यह हिमालय के दक्षिण में उष्णकटिबंधीय एशिया में पाया जाने वाला पक्षी है। इसका मुख्य आहार आर्द्र भूमि के छिछले जलीय स्थलों में पाई जाने वाली छोटी मछलियां हैं। तो ये है कौन? चित्रक बलाक। चित्रक बलाक आर्द्र भूमियों के क्षेत्र में पाया जाता है, जो कि छोटी छोटी मछलियों को खा के अपना लाइफ का सर्वाइव करता है। ये तिब्बत के पठार, भूटान तथा भारत के अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख आदि में पाया जाता है। यह सर्वभक्षी है जो पौधों की जड़, कंदमूल, आलू, कीड़े मकोड़े, मछलियाँ, मेढक, अनाज सभी कुछ खाता है, किंतु मुख्य रूप से कटाई के पश्चात खेतों में अन्न के अवशेषों को अपने आहार के रूप में प्रयोग करता है। तो यह है काली गर्दन वाला सारस। तो जो सारस है फ्रेंड्स, ये खेतों में अधिकांशतः मिल जाता है, क्योंकि कटाई के बाद जो बचे हुआ जो दाना होता है खेतों में वो इसको खाता है। शीतोष्ण कटिबंधीय वन, उष्ण कटिबंधीय वन, शीतोष्ण कटिबंधीय घास प्रदेश तथा उष्ण कटिबंधीय सवाना में से जिसकी औसत शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता सबसे कम है वह है उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। किन में किन में से देखिए, उष्ण कटिबंधीय वन, उष्ण कटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय वन और शीतोष्ण कटिबंधीय घास के प्रदेश। तो इनमें से शीतोष्ण कटिबंधीय घास के जो प्रदेश हैं इनकी जो उत्पादकता है, उत्पादकता हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि किसी एक निश्चित क्षेत्र में वहाँ पर जो प्रोडक्टिविटी हो रही है घास पौधों से, उसे ही हम क्या कहते हैं, वहाँ की उत्पादकता कहते हैं, प्राथमिक उत्पादकता कहते हैं। तो ये जो दिए गए हैं शीतोष्ण कटिबंधीय वन, उष्ण कटिबंधीय वन, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के प्रदेश तथा उष्ण कटिबंधीय सवाना के जो प्रदेश है, तो इनमें से उस शीतोष्ण कटिबंधीय घास के जो प्रदेश हैं इनमें कम होगी प्राथमिक उत्पादकता। और ये भी हमने देखा था कि जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी के जो इक्वेटर है, भूमध्य रेखा, इससे ऊपर और नीचे की ओर जाते हैं जब, तो यहाँ पर प्राथमिक उत्पादकता क्या होती है, घटती जाती है, जैव विविधता भी घटती जाती है। भारत का राष्ट्रीय समुद्रिक पार्क स्थापित है, तो कहाँ पे है ये? कच्छ में स्थित है राष्ट्रीय समुद्रिक पार्क। भितरकनिका जिसे विश्व धरोहर स्थल की सूची में सम्मिलित किया गया है, ये कहाँ पे? उड़ीसा में है भितरकनिका, और यहाँ पर एक कछुआ भी प्रजनन के लिए आता है। भारत के सबसे बड़े चरखे के संदर्भ में सही कथन है, इसका उद्घाटन नोएडा में हुआ था और यह उपयोग की गई प्लास्टिक के कचरे से बनाया गया था। तो फ्रेंड्स ये कचरे से बनाया गया एक चरखा था, बनाया गया था, काफ़ी बड़ा था, तो इसलिए ये उस समय करंट में भी था, तो ये आया था। तो फ्रेंड्स इस प्रकार हमने ये घटना चक्र पॉइंटर जो कि पर्यावरण पारिस्थितिकी का है, इसको हमने पूरा कर लिया है। इसके साथ साथ में जो और भी सेक्शन है जिसमें से आप साइंस का है या जियोग्राफी का है, ये सारी चीज़ें हैं, वो भी आप इसी में पढ़ सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो आपके लिए अच्छे हों और इन्फॉर्मेटिव हों तो इनको लाइक ज़रूर करें। Thank you for watching.